भारत में एक से बटकर एक, विशाल और भव्य मंदिर हैं, जो इतियास की रोचक कहानिया बया करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि कमबोडिया में दुनिया का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है? कई सोवर्स पहले, कमबोडिया के गने जंगलों में एक हिंदू मंदिर का निर्वान शुरू हुआ, जिसका नाम अंकोरवार था, यह मंदिर कमबोडिया के अंकोर नामक स्थान पर खड़ा है, यह एक हिंदू मंदिर है, जो करीब 402 एकड में फैला हुआ है, और वहां कि ए द्रम सिर्फ भारत अक्सिमित नहीं है, इसकी पुरातन सैंस्क्रिति की जलग पूरी दुनिया में दिखाई देती है, यही कारण है कि इस द्रम के परती यह आवशेश यहां तक कि प्राचीन मंदिर विदेश में भी मिलते हैं, इन्ही प्राचीन मंदिरों में से एक है सुदू एकड में फैला हुआ है, यह मंदिर कमबोडिया के अगोर में स्थित है, प्राचीन समय में इस मंदिर का नाम यशो धरपुर था, बताया जाता है कि इसका निर्मार्ण समराड सूर्य वर्मन दुट्य द्वारा किया गया था, हमेर शास्त्री के सेली से परवावि सूर्य वर्मन दुट्य ने प्रारम जरूर किया, लेकिन वे इसे पूरा नहीं कर सके, मंदिर का निर्मार्ण 11 सदी के समराड सूर्य वर्मन दुट्य के सासनकाल के दौरान शुरू हुआ था, वैसे देखा जाए, तो मूल रूप से यह मंदिर खमेर सामराज्य के दिये श 69 मिटर रूचा है, उसके अतिरिक्त अन्य सभी आठो शिकर करीब 54 मिटर रूचे है, मंदिर साड़े 3 किलो मिटर लंबी पत्तर की दिवार से गिरा हुआ था, उसके बाहर 30 मिटर खुली भूमी और उसके बाहर 190 मिटर चोड़ी खाई है, विद्वानों के अनुसार यह चो खाई को पार करने के लिए एक पुल बना हुआ है, पुल के पार मंदिर में परवेश के लिए एक विशाल दुआर भी है, जो लगबग 1000 फिट चोड़ा है, अंकोरवाट यहां का एक अकेला इसा स्थान है, जिसमें भर्मा, विश्नु और महेश, चीनों की मुर्टिया एक स्थान पर है, अंकोरवाट मंदिर के खासियत यह है, कि यह विश्नु वगवान का दुनिया का सबसे बड़ा मंदिर है, लेकिन आज के समय में यह मंदिर एक केवल विशाल नंगर का खंडर है, पर इस मंदिर की विशालता और निर्मान कला अपने आत्में बहुत ही जटि और आश्चरी जनक है, और यहां तक की माना जाता है कि इस मंदिर का नाता अलोकिक शक्तियों से रहा है, इस मंदिर को देखने में हमें पता चलता है कि विदेश में जाकर भी हमारे कलाकारों ने भार्तिय कला को जीवित रखा था, इसका यह जीता जाता हुदारन है, अग बन्ने बाद